तो नमस्कार सभी को, कैसे हो आप सब लोग? तो फिर से स्वागत है आप लोग का आ, उसी वीडियो की कंटिन्यूएशन में, ठीक है। तो मैं जस्ट उसी के फ्लो में बना रहा हूँ, ठीक है। तो वहीं से शुरू करते हैं जहाँ से हम लोगों ने छोड़ा था, ठीक है जी। तो हम लोगों ने देख लिया कि कैसे Kafka क्या होता है, Kafka क्या क्या कर सकता है, क्या क्या एडवांटेजेस होते हैं, क्या क्या डिसएडवांटेजेस होते हैं। फिर हम लोगों ने बात करी थी पार्टीशंस के बारे में, कंज्यूमर ग्रुप्स के बारे में। तो जो डायरेक्टली इस वीडियो पे आया हुआ है वो पिछली वीडियो देख सकता है, ठीक है। उसमें हम लोगों ने सब कुछ डिटेल में बात करी है Kafka के आर्किटेक्चर के बारे में, और फिर हमने एक छोटा सा एग्जाम्पल भी देखा है प्रोड्यूसर कंज्यूमर वाला। अच्छा, उसमें मैं आपको बताना भूल गया था जेसन के लिए, राइट। तो हम लोग कवर कर लेंगे जेसन वाला भी इसमें। हम लोगों ने उसमें बस सिंपल स्ट्रिंग और सिंपल स्ट्रिंग को कैसे पब्लिश करना है, कैसे कंज्यूम करना है, वही देखा था। तो आज हम लोग देखेंगे जेसन कैसे हम लोग कंज्यूम कर सकते हैं और जेसन कैसे पब्लिश कर सकते हैं अपने Kafka में, ठीक है। तो हम लोग आज वही देखेंगे, आ, उसके बाद हम लोग फिर REAL WORLD वाला EXAMPLE शुरू करेंगे, ठीक है जी, ठीक है। तो मैं फिर से खोल लेता हूँ, अच्छा फिर से खोल लेता हूँ मैं अपना क्लस्टर वाला प्रोजेक्ट। तो इसमें हम लोगों ने ऑलरेडी जेसन का टॉपिक बना ही रखा था, तो इसको दोबारा रन करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो इसको हटा देते हैं, हम आ जाते हैं पब्लिशर में, ठीक है। पब्लिशर मतलब प्रोड्यूसर में, ठीक है। प्रोड्यूसर में क्या करना है हमको, प्रोड्यूसर में हम लोगों को पेलोड बनाना है, ठीक है। तो बेसिकली अब क्या करना है हमको, इस बार मैं क्या करूँगा, पिछले बार तो हम लोगों ने स्ट्रिंग मैसेज वहाँ से हिट किया था और स्ट्रिंग मैसेज पब्लिश कर दिया था। इस बार क्या करना है, मैंने एंड पॉइंट बनाई है पोस्ट मैपिंग की, ठीक है, जो क्या करेगी, यूज़र का डेटा, मतलब जो हम लोग यूज़र ऑब्जेक्ट भेजेंगे वहाँ से पोस्टमैन से, वो यहाँ पर आएगा, ठीक है, और उसको हम लोग फिर पब्लिश करेंगे, ठीक है जी। आओ देखते हैं हम लोग जेसन को कैसे पब्लिश करते हैं। <clears throat> अच्छा, उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, Kafka इनबिल्ट जेसन सपोर्ट नहीं करता, मतलब जेसन सीरियलाइज़र सपोर्ट नहीं करता, सीरियलाइज़र और डीसीरियलाइज़र। तो हम लोग इसमें स्प्रिंग का सीरियलाइज़र और डीसीरियलाइज़र यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। <clears throat> कैसे करेंगे, हम प्रॉपर्टीज़ फाइल में आ जाएंगे, क्योंकि देखो प्रोड्यूसर है तो डेटा सीरियलाइज़ करेगा, जो हमको पोस्टमैन से डेटा आ रहा था ना, उसको हमको सीरियलाइज़ करना होगा, तब जाके हमको उसको Kafka में भेजना होगा, राइट। तो सीरियलाइज़ करने के लिए फ़िलहाल हम लोग स्ट्रिंग यूज़ कर रहे थे, उसको हटा देंगे। एंड SpringBoot हमको एक पैकेज देता है जेसन सीरियलाइज़र का, ये अपाचे का पैकेज नहीं है, देखोगे तो यहाँ पर स्प्रिंग फ्रेमवर्क का नाम आ रखा है, ठीक है। तो ये स्प्रिंग फ्रेमवर्क का पैकेज है जो कि हमको सीरियलाइज़ करने में हेल्प करेगा जेसन डेटा को, ठीक है।
तो की तो हमारी स्ट्रिंग ही रहेगी, ठीक है? की से हमको मतलब नहीं है, हमको मतलब है वैल्यू से, ठीक है? तो वैल्यू को हमको जेसन सीरियलाइज़र पास करना है, ठीक है जी, ठीक है। तो मैंने क्या किया आ, पहले तो पेलोड बना लिया मैंने यूज़र करके, मतलब ये डेटा मैं वहाँ से वहाँ भेजूँगा, ठीक है? तो एक पेलोड हमारे पास होना चाहिए, ठीक है जी। उसके बाद मैंने एप्लीकेशन डॉट प्रॉपर्टीज़ में ये प्रॉपर्टी अपडेट कर दी, ठीक है जी, <coughs> ठीक हो गया। अब हमको बनाना है प्रोड्यूसर। तो अगर हम लोग प्रोड्यूसर में आ जाएं तो मैंने इसके लिए अलग से प्रोड्यूसर बना रखा है, Kafka जेसन प्रोड्यूसर, ठीक है। <clears throat> सेम काम किया है, Kafka टेम्पलेट बनाया है, इस बार स्ट्रिंग की जगह यूज़र पास करना है हमको, तो यूज़र यहाँ पे दे दिया है, ठीक है। Kafka टेम्पलेट क्यों बनाते हैं पिछले वीडियो में जाके देख सकते हो, ठीक है। और फिर पब्लिश मेथड मैसेज के अंदर कुछ नहीं किया, वहाँ पे हम लोग स्ट्रिंग पास कर रहे थे यहाँ पे इस मेथड को, और स्ट्रिंग हम लोग पेलोड में सेट करके हेडर में जाके हम लोग <clears throat> टॉपिक सेट कर रहे थे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर स्ट्रिंग के टॉपिक के लिए स्ट्रिंग वाली मैंने टॉपिक अलग बना ली थी, जेसन के डेटा के लिए जेसन वाली टॉपिक मैंने अलग बनाई है, ठीक है। तो वो टॉपिक का नाम है माई जेसन टॉपिक, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ पब्लिशर में बेसिकली क्या कर रहा है वो हेडर सेट कर रहा है, हेडर में टॉपिक का नाम सेट हो रहा है, ठीक है, पेलोड सेट हो रहा है, दैट्स इट. और फिर हम लोग क्या कर रहे हैं, Kafka template dot send message कर रहे हैं। अच्छा, ये सेंड मैसेज भी ना बहुत तरीके से ओवर राइडेड है, देखो इसमें हम लोग बहुत सारी चीज़ें भेज सकते हैं। आ, अगर ये चौड़ा होता है तो मैं आपको दिखाता हूँ। देखो इसमें हम लोग क्या क्या भेज सकते हैं, मैसेज भेज सकते हैं, स्ट्रिंग और अपना जो यूज़र है मतलब कस्टम क्लास है वो भेज सकते हैं, प्रोड्यूसर रिकॉर्ड भेज सकते हैं, स्ट्रिंग की डेटा ऐसे भेज सकते हैं, ठीक है, पार्टीशंस के साथ भी भेज सकते हैं, है ना, कौन से पार्टीशन में हमको डेटा भेजना है, है ना। तो ये सब हम लोग चीज़ें मेंशन करके वहाँ भेज सकते हैं, ठीक है जी, ठीक है। तो हमारे पास, हम लोग अभी इतने डिटेल में नहीं जाएंगे, हम लोग सिंपल क्या कर रहे हैं, डेटा भेज रहे हैं जो हम लोगों ने जेसन डेटा वहाँ से रिसीव किया था, ठीक है। और डेटा भेजने के बाद वो टॉपिक पे जाएगा और फिर कंज्यूमर उसको कंज्यूम कर लेगा, ठीक है। तो फिलहाल हम लोग डेटा भेजते हैं, फिर कंज्यूमर का देखेंगे, ठीक है। तो जैसे मैंने इसको रन किया, जैसे मैंने इसको रन किया हमारी एप्लीकेशन स्टार्ट हो गई है, ठीक है। और अब मैं क्या करता हूँ, डेटा पब्लिश करता हूँ। तो मैंने डेटा यहाँ बना के रखा हुआ है, एंड पॉइंट बना के रखी हुई है। मैं जस्ट क्या करता हूँ, उसको हिट करता हूँ। तो जैसे ही मैंने इसको हिट किया तो आप देख सकते हो मैसेज पब्लिश्ड, और ये मैसेज पब्लिश हो गया हमारा उस टॉपिक पे, ठीक है। अब आ जाते हैं कंज्यूमर में। अब कंज्यूमर को डेटा कंज्यूम करना है, ठीक है। तो हमारा कंज्यूमर ये रहा। तो कंज्यूम करने के लिए हमने एक अलग कंज्यूमर बनाया क्योंकि नया टॉपिक था, ठीक है। नया कंज्यूमर बनाया, ग्रुप हम लोगों ने सेम ही यूज़ किया, ठीक है। हम लोगों ने बोला भाई एक लिसनर बनाया, हम लोगों ने बोला तो इस टॉपिक को लिसन करते रहना, इसमें जो भी डेटा आएगा यहाँ पे प्रिंट करा देना, ठीक है। तो उसने भी सेम किया, उसने भी एक क्या कर दिया, अपना पेलोड बनाया, क्योंकि उसको मैप कराना होगा ना पेलोड में, ताकि वो अपनी जगह फिर यूज़ कर सके। हम तो उस पेलोड को कहीं और यूज़ कर नहीं रहे हैं, हम तो जस्ट प्रिंट करवा रहे हैं। बट अगर REAL WORLD EXAMPLE की बात करें तो उसको पेलोड कहीं ना कहीं यूज़ करना होगा अपनी तरफ को, है ना। तो ठीक है, मैंने क्या किया, पेलोड बनाया और उसको प्रिंट करा दिया, सिंपल एज इट इज़. तो अब अगर हाँ, फिर यहाँ पर भी हमको अपना डी सीरियलाइज़र चेंज करना पड़ेगा। अभी स्ट्रिंग था, अभी हमको अपना डी सीरियलाइज़र चेंज करके जेसन वाला करना होगा, ठीक है। ये स्प्रिंग फ्रेमवर्क का है, ठीक है जी। मतलब जो चीज़ सीरियलाइज हुई उसी चीज़ को हम डीसीरियलाइज कर रहे हैं, ठीक हो गया जी, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, एप्लीकेशन को रन करता हूँ, ठीक है। मैंने एप्लीकेशन को रन किया तो अब वो कंज्यूम करना चाहिए डेटा। तो जैसे ही मैंने इसको रन किया, इसने ग्रुप ज्वाइन किया, ओ माय गॉड ये तो फट गया। हो, ऐसा क्यों हुआ? आओ देखते हैं ऐसा क्यों हुआ, ठीक है। अगर आप एरर देखोगे ना तो एरर क्या बोल रहा है, क्लास नॉट फाउंड, उसको ये क्लास मिल ही नहीं रही है। और आप देखोगे तो ये कौन सी क्लास है, ये यूज़र क्लास है, राइट, ये यूज़र वाली क्लास है, करेक्ट, जो यूज़र हम लोगों ने यहाँ बनाया है। बट हमने तो बना रखा है यार, ये यूज़र क्यों नहीं मिल रहा है इसको? हाँ यही तो कैच है। अब देखो क्या दिक्कत हुई ना, जो तुमने यूज़र बनाया है वो तुमने अपने पैकेज के अंदर बना रखा है, राइट, बट जो तुमने पब्लिश किया था वो प्रोड्यूसर का यूज़र था। तो अगर आप लॉग्स भी देखोगे ना, अगर आप लॉग्स देखोगे जो ये, ये कंज्यूम करना चाह रहा है ना इस यूज़र को, वो कौन सा यूज़र है, वो प्रोड्यूसर का यूज़र है। देखो वो प्रोड्यूसर का यूज़र कंज्यूम करना चाह रहा है और उसको प्रोड्यूसर का यूज़र यहाँ मिल नहीं रहा है, तो वो मैप नहीं करवा पा रहा है, ठीक है, यूज़र को, इसकी वजह से वो फट जा रहा है, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशन में भले ही तुम्हारा पेलोड सेम है, ठीक है, बट तुमको मैपिंग करानी पड़ेगी, तुमको बताना पड़ेगा कि भैया जो तुम्हारा पेलोड है, जो तुम्हारा ये यूज़र वाला पेलोड है, ये कौन सा डेटा तुम्हारा लेगा, इसमें तुमको कौन सा डेटा रखना है, ठीक है। और वो मैपिंग कैसे होगी, वो मैपिंग के लिए यू हैव दिस, कहाँ गया, यू हैव दिस प्रॉपर्टीज़, ठीक है। क्या प्रॉपर्टी होती है, इसमें तुमको अपना पैकेज देना होता है, ठीक है, और तुमको एक टोकन देना होता है। ये क्या चीज़ है, आओ समझते हैं। इधर तो हम लोगों ने दे रखा था, बट पब्लिश कराते टाइम हम लोगों ने ये टोकन नहीं दिया था। तो हम आते हैं फिर से पब्लिशर में, क्योंकि हमको दोनों जगह ऐड करना पड़ेगा ये वाला प्रॉपर्टी, ठीक है। हम लोग आएंगे पब्लिशर में, पब्लिशर कहाँ है, ये रहा हमारा पब्लिशर, ठीक है। तो इसकी प्रॉपर्टीज़ देखोगे तो हम लोगों ने ये ऐड नहीं किया था। तो बेसिकली ये प्रॉपर्टी क्या होती है, ये प्रॉपर्टी हमको बताती है कि भाई जो मेरी ये यूज़र क्लास है ना, ये पेलोड है, ठीक है। तो ये जो मैं भेज रहा हूँ, ठीक है, ये मैं इस टोकन के साथ भेज रहा हूँ। ये टोकन कुछ भी हो सकता है, तुम इसका कुछ भी नाम दे सकते हो। मैंने इसका नाम दे दिया माई यूज़र। तो बोल रहा है ये पेलोड है, इसको मैं इस टोकन के साथ भेज रहा हूँ, ठीक है। मतलब जो भी इसको कंज्यूम करेगा ना, वो अपनी तरफ ये पेलोड बनाएगा, ठीक है, यूज़र पेलोड अपनी तरफ बनाएगा, बट इसको मैप कैसे कराएगा, उसको मैप कराएगा इस टोकन के सहारे, ठीक है। इसलिए टोकन भेज दिया। तो हमको सेम टोकन यूज़ करना है कंज्यूमर एंड पे भी, ठीक है। तो प्रोड्यूसर बता रहा है भैया मेरे पास ये टोकन है, इस टोकन के साथ मैं ये पेलोड भेज रहा हूँ। अब तुमको अपने पेलोड को इस टोकन से मैप करवाना है। जैसे तुमने मैप करवा दिया, काम ख़त्म, तुम्हारा आराम से कंज्यूम हो जाएगा डेटा। तो मैंने अब क्या कर दिया, ये चीज़ दे दी और अब मैं फिर से इसको रीरन कर देता हूँ।
ठीक है? तो जैसे ही मैंने रीरन किया, हमारा चल गया। अब मैं क्या करता हूँ, डेटा पब्लिश कर देता हूँ। तो अब जैसे ही मैंने डेटा पब्लिश किया, डेटा पब्लिश हो गया, ठीक है? और अगर अब आप देखोगे कंज्यूमर में आ जाओ, ठीक है? अब आप कंज्यूमर में आ जाओ और कंज्यूमर में हम लोग फिर से रन करते हैं एप्लीकेशन को। अब आप देखोगे अभी इजीली कंज्यूम कर रहा है, क्यों? क्योंकि हम लोग सेम टोकन से मैप करा रहे हैं अपना कंज्यूमर का लोड, पे लोड, ठीक है? तो मैंने क्या किया, सेम टोकन यूज़ किया, बट उसमें मैंने बोल दिया कि तुम इस टोकन को, मतलब इस टोकन में आने वाला जो भी पैकेज होगा, है ना, उसको इस पैकेज से मैप करा दो, ये बोला मैंने कंज्यूमर को। तो जैसे ही मैंने रन किया, अब क्या बोल रहे हैं, फिर से फट रहा है। अब क्या बोल रहे हैं, अब देख लेते हैं फिर से क्या बोल रहे हैं। ये बोल रहे हैं क्लास नॉट फाउंड. भाई क्यों, अब तो हमने कर दिया था, अब क्यों क्लास नॉट फाउंड बोल रहा है भाई? आओ देखते हैं। कंज्यूम, अच्छा क्योंकि वो पुराना वाला डेटा भी ले रहा है, राइट। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, हम्म, मुझे अपना रीस्टार्ट करना पड़ेगा Kafka, क्योंकि पुराना जो डेटा पड़ा हुआ है वो तो प्रोड्यूसर वाले डेमो के साथ पड़ा था ना, जो बिना टोकन के आया था। तो मैं क्या करूँगा, अपना Kafka रीस्टार्ट करूँगा, ठीक है। तो मैं दोनों चीज़ को बंद करता हूँ, मैं दोनों चीज़ को ऑन करता हूँ, ठीक है। मैंने दोनों चीज़ स्टार्ट करी है, ठीक है। और मैं फिर से टॉपिक क्रिएट करता हूँ, क्योंकि उसमें क्या था, उसमें पुराना डेटा पड़ा हुआ था, ठीक है ना। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, नहीं समझ में आ रहा होगा प्लीज़ कमेंट में पूछना। और जब हम लोग फुल फ्लैज्ड एप्लीकेशन बनाएंगे उसमें आपको और बेटर तरीके से समझ में आएगा, ठीक है। तो ये मेरे स्टार्ट हो गए हैं और मैंने दोबारा से टॉपिक्स क्रिएट कर दिए, ठीक है। हमारी एटी एटी पे चलने लग गया। अब मैं क्या करता हूँ, फिर से पब्लिश करता हूँ डेटा। मैं क्या करूँगा, फिर से पब्लिश करूँगा डेटा। तो मैंने फिर से रन किया, ठीक है, और फिर से पब्लिश किया डेटा, ठीक है। तो डेटा पब्लिश हो गया, मैसेज पब्लिश्ड। अब कंज्यूमर में आएंगे, ठीक है, कंज्यूमर में जाके फिर से रीस्टार्ट कर देंगे अपना कंज्यूमर। तो इस बार वो अच्छी तरीके से कंज्यूम करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। तो देखो उसने ग्रुप ज्वाइन कर लिया, जैसे ही उसने ग्रुप ज्वाइन किया वो स्टिल फट रहा है। हम्म, तो गाइज़ पता नहीं क्या इशू आ गया था मेरे सिस्टम में आज, पता नहीं क्या दिक्कत आ रही है। तो कुछ नहीं किया मैंने, बस खाली दोबारा से मैंने जितने भी अ, बनाए हुए थे ना इमेजेस, इनको डिलीट करके दोबारा से बनाया तो चलने लग गया, ठीक है। बाकी इधर मैपिंग सेम है, वही है, ठीक है। तो अब अगर आप देखोगे लॉग्स, तो आप देखोगे प्रॉपरली कंज्यूम कर रहा है, राइट। वहाँ से डेटा आया, इसने कंज्यूम किया। अगर मैं आपको अभी रियल टाइम में करके दिखाऊं तो अगर मैं यहाँ पर कुछ और डेटा भेजता हूँ, मैंने टू भेजा, यहाँ पे मैं भेजता हूँ शिखर, ठीक है, तिवारी, ठीक है। और मैं यहाँ पे डेटा भेज रहा हूँ, सी कंज्यूम हो रहा है, मैं जितने बार भी भेजूँगा वो कंज्यूम करेगा, ठीक है। तो ऐसे करके हम लोग क्या कर सकते हैं, अपना JSON डेटा भी भेज सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया कि हम लोग कैसे सिंपल एप्लीकेशन बना सकते हैं। अब हम बात करते हैं फुल फ्लैश जो हम लोगों ने एक्सप्लेनेशन में देखा था ना, एग्जाम्पल डोमिनोज़ का, ठीक है, जिसमें कि डिलीवरी पार्टनर अपनी लोकेशन वगैरह अपडेट कर रहा था, ठीक है, और वो कंज्यूमर को भी जा रहा था, वो इसको भी जा रहा था, किसको, डोमिनोज़ को भी जा रहा था, फिर डोमिनोज़ को स्टोर कर रहा था डीबी में, फिर उसके बाद उसको प्रोसेस कर रहा था और फिर उसकी एनालिटिक्स बनाकर कंज्यूमर को भी दिखा रहा था, राइट। तो हम लोग अब यही सब देखने वाले हैं, ठीक है। अच्छा, जो ये सिंपल कोड था इसका भी मैं आपको रेपोजिटरी का, Github रेपोजिटरी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप देख सकते हो, ठीक है। और बाकी हम लोग अब देखने वाले हैं फुल फ्लैश जो हम लोगों ने बड़ी एप्लीकेशन बनाई है, ठीक है। तो इसको मैं बंद करता हूँ, और ये क्या है, ये क्लस्टर है, इसका भी कोई काम नहीं है, इसको भी बंद करता हूँ, ठीक है। और इसका भी कोई काम नहीं है, इसको भी बंद करते हैं, ठीक है। अब हम आ जाते हैं जो हम लोगों ने Kafka पीओसी बनाया था, ठीक है। तो ये प्रोजेक्ट मैंने बना रखा है, ये मल्टी मॉड्यूल प्रोजेक्ट है। तो अभी तो फ़िलहाल हम लोगों ने तीन अलग अलग इंटेलिजे खोले थे, इसमें इस बार मैंने क्या कर दिया, एक ही प्रोजेक्ट बनाया है, उसके अंदर तीन मॉड्यूल बना दिए, ठीक है, ताकि देखने में और समझने में ईजी रहेगा, ठीक है। एक है कस्टमर, ठीक है, जो कि कस्टमर का फ़ोन होगा, ठीक है। दूसरा है डिलीवरी पार्टनर, जो डिलीवरी पार्टनर का फ़ोन होगा। तीसरा है डोमिनोज़, ठीक है, जो डोमिनोज़ की दुकान होगी या फिर जो भी डोमिनोज़ का हब होगा, ठीक है। तो यहाँ मैंने तीन चीज़ बना रखी है। सेम डिपेंडेंसीज मैंने वही यूज़ करी हैं, स्प्रिंग Kafka, इसमें वेब की ज़रूरत नहीं है। इसमें बेसिकली मैं क्या करवा रहा हूँ ना, मैं आपको बताता हूँ मैंने करा क्या है। तो बेसिकली मैंने क्या बना रखा है, मैंने आ, आ, कह सकते हो काइंड ऑफ लूप लगा दिया है, ठीक है, जिसमें क्या होगा, वो लूप चलता रहेगा और कह सकते हो आप जो डिलीवरी बॉय की लोकेशन है वो ट्रिगर करता रहेगा, भेजता रहेगा, भेजता रहेगा, भेजता रहेगा। कब तक भेजता रहेगा? जब तक वो डिलीवरी बॉय तुम्हारे घर तक ना पहुंच जाए, ठीक है। जैसे ही वो तुम्हारे घर तक पहुंच जाएगा, ठीक है, वैसे ही क्या हो जाएगा, जो पब्लिश होना था मैसेज वो बंद हो जाएगा पब्लिश होना, ठीक है, तुम तक ऑर्डर पहुंच जाएगा, ठीक है। और जो भी फिर उसके बाद क्या डोमिनोज़ क्या करेगा, तुमको उस पूरे डेटा का एनालिटिक्स परफॉर्म करके कैलकुलेट करके तुमको उसकी एनालिटिक्स शो करेगा, तो बेसिकली तुमको पब्लिश करेगा, ठीक है। तो इधर जो हमारा कंज्यूमर है वो फिलहाल कंज्यूमर ही है, कस्टमर जो हमारा कंज्यूमर है, ठीक है। डिलीवरी पार्टनर हमारा प्रोड्यूसर भी है, प्रोड्यूसर है, ठीक है, सिर्फ प्रोड्यूसर है। कस्टमर हमारा सिर्फ कंज्यूमर है, बट जो डोमिनोज़ है वो हमारा प्रोड्यूसर भी है, कंज्यूमर भी है। देखो मैं तुमको क्या बोल रहा हूँ ना, हम लोग एग्जाम्पल से समझते हैं, मतलब डायग्राम से समझते हैं। देखो हमारे पास क्या है, यहाँ पर कस्टमर है, कस्टमर का फ़ोन है, ठीक है, और यहाँ पर हमारे पास क्या है, डिलीवरी बॉय है, ठीक है, और यहाँ पर हमारे पास क्या है, डोमिनोज़ है, ठीक है। मैं सबके नाम लिख देता हूँ। ये हमारे पास कौन है, कस्टमर, ठीक है। ये हमारे पास कौन है, डिलीवरी बॉय, सॉरी, ये हमारे पास कौन है? डिलीवरी बॉय, डिलीवरी पार्टनर, कुछ भी बोल लो आप, ठीक है। और फिर हमारे पास ये कौन है? डोमिनोज, ठीक है, डोमिनोज वाले, ठीक है जी। अब क्या हो रहा है बेसिकली, ये डिलीवरी पार्टनर निकलेगा ए लोकेशन से बी लोकेशन को, ठीक है, ऐसे ऐसे करके निकला, ए लोकेशन से बी लोकेशन को निकलेगा, ठीक है, और अपनी कोऑर्डिनेट्स पब्लिश करेगा हर सेकेंड में, ठीक है। एक्चुअली में मैंने मिली सेकेंड्स यूज़ कर रखे हैं, हर मिली सेकेंड्स में अपनी लोकेशंस, सॉरी मिली सेकेंड यूज़ नहीं कर रखे हैं मैंने, हाँ मिली सेकेंड्स, हर 200 मिली सेकेंड के बाद वो अपनी लोकेशन ट्रिगर करेगा, ठीक है। तो हर 200 मिली सेकेंड के बाद 200 या 300 मिली सेकेंड सेट किया मैंने, उसके बाद वो अपनी लोकेशन पब्लिश करेगा, ठीक है। पब्लिश करेगा किसको? कस्टमर को भी, ठीक है, पब्लिश करेगा डोमिनोज को भी। डोमिनोज के पास इधर डेटाबेस है, ठीक है। तो डोमिनोज क्या कर रहा है, पहले कलेक्ट करेगा पूरे डेटा को और फिर बल्क एडिट कर देगा डेटाबेस में, ठीक है। कलेक्ट करेगा, बल्क डेटा डेटाबेस में एडिट कर देगा। इसका काम क्या है, कस्टमर का काम क्या है, सिर्फ कंज्यूम करना, वो डेटा सिर्फ कंज्यूम कर रहा है, इसको कहीं स्टोर नहीं करेगा, ये कंज्यूम करके स्टोर करेगा, ठीक है। एंड then फिर इस डेटाबेस से वो डेटा फेच करके या फिर जो भी है एनालिटिक्स परफॉर्म करेगा। एनालिटिक्स परफॉर्म करने के बाद वो डेटा कस्टमर को भेज देगा, ठीक है। जो भी एनालिटिक्स होंगी वो एनालिटिक्स मैट्रिक्स कस्टमर को भेज देगा, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो कस्टमर कंज्यूमर है सिर्फ, ठीक है। वो डिलीवरी पार्टनर से भी डेटा कंज्यूम करेगा, वो डोमिनोज से भी डेटा कंज्यूम करेगा। डिलीवरी पार्टनर को देखोगे तो वो सिर्फ प्रोड्यूसर है, वो प्रोड्यूस करके पब्लिश कर रहा है, वो इसको भी डेटा दे रहा है, वो इसको भी डेटा दे रहा है। बट डोमिनोज को देखोगे, डोमिनोज डेटा ले भी रहा है, ठीक है, और डोमिनोज डेटा दे भी रहा है, ठीक है। तो डोमिनोज पब्लिशर भी है, सब्सक्राइबर भी है, कंज्यूमर भी है, ठीक है। तो यही चीज़ हम लोगों को इम्प्लीमेंट करनी है, ठीक है। तो वही चीज़ मैंने यहाँ पर इम्प्लीमेंट करी है। सबसे पहले हम समझेंगे टॉपिक्स को लेके। तो बेसिकली डोमिनोज ने क्या किया, डोमिनोज ने अपने टॉपिक्स बना दिए, ठीक है, उसी टॉपिक पे पब्लिशर डेटा पब्लिश भी करेगा, ठीक है। तो मैंने क्या किया, डोमिनोज हब में गया, मैंने टॉपिक बना दिया, ठीक है। मैंने कस्टमर के नाम का एक टॉपिक बना दिया, मैंने डोमिनोज के नाम का एक टॉपिक बना दिया, ठीक है, मैंने एनालिटिक्स के नाम का एक टॉपिक बना दिया, ठीक है। तीन टॉपिक मैंने बना दिए। करेक्ट हो गया जी, करेक्ट हो गया। कस्टमर टॉपिक क्यों बनाया, डोमिनोज टॉपिक क्यों बनाया? क्योंकि इसको अलग अलग तरीके से भी कर सकते हैं। हाँ देखो, तुम लोकेशन टॉपिक बना सकते थे, ठीक है, और उस लोकेशन के सब्सक्राइबर कौन कौन होते, कस्टमर होता और डोमिनोज होता, ठीक है। तुम ऐसा भी कर सकते थे, ठीक है। तुम ऐसा भी कर सकते हो कि एक मतलब जो पब्लिश, जो तुम्हारा डिलीवरी पार्टनर है वो कस्टमर को अलग से डेटा पब्लिश कर रहा है, वो डोमिनोज को अलग से डेटा पब्लिश कर रहा है, तुम ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है। हम लोगों ने जो पहला वाला मैंने पार्ट बोला वो हम लोगों ने पिछले एग्जाम्पल में देखा, ठीक है, कि हम लोग मल्टीपल कंज्यूमर्स को एक टॉपिक में कंज्यूम करवा सकते हैं, कंज्यूम उसमें टॉपिक का नाम ही लिखना होता है बस, ठीक है, सब्सक्राइब करवा सकते हैं। अब हम देखेंगे कि जो डिलीवरी पार्टनर है वो कस्टमर को भी डेटा भेजेगा कस्टमर के टॉपिक में, वो डोमिनोज़ को भी डेटा भेजेगा डोमिनोज़ के टॉपिक में, ठीक है। और फिर हमने एक एनालिटिक्स टॉपिक बना रखा है, डोमिनोज़ इसमें डेटा भेजेगा और कंज्यूमर इससे डेटा कंज्यूम करेगा, ठीक है जी। तो टॉपिक्स हमने इतने बना दिए। आप लोग क्या कर सकते हो, थोड़ा सा अच्छा करने के लिए एक लोकेशन टॉपिक बना सकते हो, एनालिटिक्स टॉपिक बना सकते हो, ठीक है। कस्टमर और लोकेशन टॉपिक को भी सब्सक्राइब करेगा, एनालिटिक्स को भी सब्सक्राइब करेगा, ठीक है, क्योंकि उसको एनालिटिक्स का डेटा भी चाहिए, ठीक है। डोमिनोज लोकेशन को सब्सक्राइब करेगा बस, और इसमें डेटा पब्लिश करेगा एनालिटिक्स में। तुम ऐसा भी कर सकते हो, अपॉन टू यू, ठीक है। ठीक है जी, तो हमने टॉपिक्स बना दिए, ओके हो गया जी, ठीक हो गया, हमारा काम यहीं तक था। इसको बंद कर दो, ठीक है। तो जैसे तुमने इसको बंद किया, अब आएंगे पब्लिशर के पास। डिलीवरी पार्टनर क्या कर रहा है, डिलीवरी पार्टनर हमारा अगर हम देखेंगे तो एक तो पेलोड बनेगा जिसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, क्योंकि देखो कस्टम डेटा है ना हमारे पास, ऑर्डर आईडी भी जाएगा, डिलीवरी पार्टनर का फर्स्ट नेम, कौन डिलीवरी देने आ रहा है, लास्ट नेम देने आ रहा है, बेसिकली डिलीवरी पार्टनर का डेटा। फिर एक्स वाई कोऑर्डिनेट्स भी जाएंगे, कितना डिस्टेंस उसने कवर करा वो भी जाएगा, और एस्टिमेटेड टाइम वो भी जाएगा, ठीक है, कितना टाइम उसको लग रहा है। मैंने अभी इस प्रोजेक्ट में समझाने के लिए सिर्फ ये दोनों की वैल्यूज़ मैंने वेरी करा रखी है, मतलब हम लोग सिर्फ कोऑर्डिनेट्स बार बार पास कर रहे हैं, ठीक है, updated coordinates, distance updated coordinate calculate नहीं करा मैंने, टाइम अपडेटेड कैलकुलेट नहीं किया मैंने, वो आपकी जिम्मेदारी है, वो आप होम एज अ होमवर्क कर सकते हो उसको और अच्छा बनाने के लिए। क्या कर सकते हो, जितना वो पास आता रह रहा है उतनी उसकी डिस्टेंस माइनस करते रहो, ठीक है, सेम फॉर टाइम, ठीक है, टाइम भी माइनस करते रहो, ठीक है जी। तो ये दोनों चीज़ मैंने आपके ऊपर छोड़ दी, आप करना, मैंने सिर्फ कोऑर्डिनेट्स हैंडल कर रखे हैं, ठीक है। तो बेसिकली मैं क्या कर रहा हूँ, सिर्फ एक्स और वाई कोऑर्डिनेट्स अपडेट करके अपडेटेड कोऑर्डिनेट्स पब्लिश करूँगा, ठीक है जी, ठीक है। अब हम आ जाते हैं पब्लिशर में, जो हम लोगों ने डिलीवरी पार्टनर का फ़ोन बना रखा है, क्योंकि डिलीवरी पार्टनर का फ़ोन ही तो है जो पब्लिश करेगा डेटा, है ना। तो डिलीवरी पार्टनर के फ़ोन में हम लोगों ने Kafka टेम्पलेट बनाया है, ठीक है, और एक मेथड बना रखा है, ठीक है, पब्लिश डिलीवरी पार्टनर डेटा, ठीक है। इस मेथड के अंदर हम लोगों ने पूरा लॉजिक लिखा हुआ है कि जब तक वो तुम्हारे घर तक ना पहुंच जाए, ठीक है, तब तक हम क्या करेंगे, जो कोऑर्डिनेट्स हैं उनको माइनस कराते रहेंगे। कोई लॉजिक ज़्यादा मैंने भयंकर नहीं लगा रखा है, मैंने बस यही लॉजिक लगा रखा है कि हमारे पास कोऑर्डिनेट्स हैं, जैसे अगर मैं आपको एग्जांपल दिखाऊं, डिलीवरी डेटा यहाँ था, डिलीवरी बॉय यहाँ था, ठीक है, ये इस लोकेशन पे था, तो इसका एक्स वाई कोऑर्डिनेट वो यहाँ भेज देगा, जैसे ही वो इस लोकेशन पर पहुँचेगा इसका एक्स वाई कोऑर्डिनेट यहाँ पहुँच भेज देगा, इसका एक्स वाई कोऑर्डिनेट, इसका एक्स वाई कोऑर्डिनेट, इसका एक्स वाई कोऑर्डिनेट, ऐसे करके जब वो इधर पहुँच जाएगा, विच मीन्स उसका X Y coordinate zero zero हो गया है, ठीक है, ज़ीरो ज़ीरो मतलब वो लोकेशन पे पहुँच गया, ठीक है। तो जब तक ज़ीरो ज़ीरो ना हो जाए जब तक कोऑर्डिनेट ज़ीरो ज़ीरो ना हो जाए हम लोगों ने वाइल लूप लगा रखा है, ठीक है। जब तक एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट ज़ीरो ज़ीरो ना हो जाए हम लोगों ने लूप लगा रखा है, ठीक है। और वो हर 500 मिली सेकेंड में, मतलब हर आधे सेकेंड में डेटा पब्लिश करते जा रहा है, ठीक है, ठीक हो गया जी। और फिर लास्ट में क्या कर रहा है, कस्टमर के क्यू में डेटा डाल दे रहा है, मतलब कस्टमर के टॉपिक में डेटा डाल दे रहा है और डोमिनोज के टॉपिक में डेटा डाल दे रहा है। अब मैंने बोला था अगर आप लोकेशन टॉपिक बनाओगे तो आप क्या करोगे, सिर्फ लोकेशन पे डेटा अपडेट करोगे, उसके दो दो कंज्यूमर होंगे, डोमिनोज भी कंज्यूमर होगा, कस्टमर भी कंज्यूमर होगा। तो बेटर वे एक्चुअली वही था, बेटर वे आपको वही करना था, ठीक है। बट मैंने ऑलरेडी वो चीज़ करके बता रखी है, तो हम लोग क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से करेंगे। हम लोगों ने इस बार सेपरेट सेपरेट टॉपिक बना दिए। कुल मिला के मैं आपको बस दिखाना चाह रहा हूँ कि हम दोनों तरीके से डेटा चीज़ें कर सकते हैं, डेटा पब्लिश कर सकते हैं, ठीक है। तो डेटा पब्लिश टू कस्टमर वाले में क्या करेगा, वो कस्टमर क्यू में डेटा डालेगा, कस्टमर टॉपिक में बेसिकली, ठीक है। कौन सा डेटा डालेगा, डिलीवरी पार्टनर का डेटा डालेगा, ठीक है, सेंड करेगा, और डोमिनोज को डोमिनोज वाले टॉपिक में डेटा सेंड करेगा, ठीक है। डेटा सेंड हमारा फटाफट हो गया, ठीक है। और ये मेथड को हम लोग कोई एंड पॉइंट से कॉल नहीं करवा रहे हैं, मैंने मेन मेथड के अंदर ही आ, क्या करा, डिलीवरी पार्टनर का एक इनिशियल डेटा मैंने बनाया, ठीक है। Initial X Y coordinate random मैंने दे दिए कि कहाँ से वो शुरू करेगा, ठीक है। और एक स्टैटिक डिस्टेंस और टाइम दे दिए। तो इसको आपको थोड़ा सा डायनेमिक करना पड़ेगा, इसके लिए आप लॉजिक लिख सकते हो, ठीक है। और एक्स वाई कोऑर्डिनेट तो मैंने लिख दिया और फिर मैंने मेथड कॉल करवा दिया, कौन सा वाला, जो बेसिकली ये वाला काम कर रहा है, ठीक है जी। इससे क्या होगा, हमारा डेटा पब्लिश होना स्टार्ट हो जाएगा। अब हम प्रॉपर्टीज़ फाइल देखते हैं। सेम मैंने प्रॉपर्टीज़ फाइल आपको दिखा दी थी, तो मैंने यहाँ पे YAML बना रखा है, तो जो लोग YAML से वाकिफ़ हैं, जो कंफर्टेबल है YAML में, वो YAML भी देख सकते हैं, ठीक है। तो मैंने क्या किया, सेम प्रॉपर्टीज़ है, मैंने सर्वर बता दिया Kafka का कौन सा सर्वर है, सीरियलाइज़र कौन सा यूज़ कर रहे हैं, स्ट्रिंग और जेसन जैसा कि बात है, बात थी, कस्टम डेटा भेजना है, ठीक है। और मैपिंग के लिए what we have done, I have use this token user, और हम लोगों ने डिलीवरी पार्टनर डेटा को मैप करवा दिया, क्योंकि जो कंज्यूम करेगा वो भी इसी फॉर्मेट में कंज्यूम करेगा, ठीक है। सेम प्रॉपर्टीज़ हैं जो हम लोगों ने पिछले एग्जाम्पल में देखी थी, ठीक है जी। तो अब मैं इसको अगर रन करूं तो सबसे पहले मैं पहले ये रन कर लेता हूँ टॉपिक्स ताकि बन जाए, ठीक है। तो मैं ये रन करता हूँ ताकि टॉपिक्स सारे बन जाएँ। तो मैंने ये रन कर लिया, ठीक है। अच्छा पहले मैं आपको समझा ही देता हूँ पूरा, इसको रन होने दो, मैं समझा देता हूँ पूरा आपको, ठीक है। तो ये तो हमारा हो गया था प्रोड्यूसर, ठीक है। अब आ जाओ, अब आता है हमारा कंज्यूमर, ठीक है। कंज्यूमर क्या करेगा भाई, कैसे कंज्यूम करेगा डेटा। अब आप कंज्यूमर को देखोगे तो देखो डिलीवरी पार्टनर पेलोड तो सेम हो गया एज इट इज़ करेक्ट, क्योंकि उसको कंज्यूम करना है, ठीक है। और अगर हम कंज्यूमर देखें तो यहाँ पर हमको दो डेटा कंज्यूम करने हैं, एक तो जो डिलीवरी डिलीवरी बॉय ने अपना लोकेशन भेजा वो, और एक जो डोमिनोज ने बाद में एनालिटिक्स भेजे थे। ये डायग्राम याद है ना, एक तो उसको कंज्यूम करना है जो डिलीवरी डेटा भेज रहा है, ठीक है, दूसरा जो एनालिटिक्स परफॉर्म किए वो एनालिटिक्स को भी उसने कंज्यूम करना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर दो पेलोड बना रखे हैं, एक तो पार्टनर वाला, एक एनालिटिक्स के लिए। एनालिटिक्स के लिए मैंने दो तीन चीज़ें ले ली हैं, जैसे कितना डिस्टेंस उसने कवर किया, टोटल टाइम उसको कितना लगा, ठीक है, डिलीवरी टाइम पे थी कि नहीं थी, ठीक है, और ट्रैफिक की सिचुएशन क्या थी। ऐसे करके हम लोगों ने जो कलेक्टेड डेटा था उसमें कुछ तो लॉजिक परफॉर्म किया और ये सारी चीज़ें निकाल के हम लोगों ने कंज्यूमर को दिखा दी, ठीक है। तो हमारे कंज्यूमर में आते हैं, तो कंज्यूमर देखो मेरे पास दो लिसनर बने हुए हैं, दो कंज्यूमर्स हैं, ठीक है, मतलब एक ही कंज्यूमर था बट दो टॉपिक को लिसन कर रहे हैं, ठीक है। तो एक किसको कर रहा है, कस्टमर को लिसन कर रहा है, एक एनालिटिक्स को लिसन कर रहा है। कस्टमर को वो लोकेशन, ड्राइवर डिलीवरी पार्टनर की लोकेशन के लिए हम लोग लिसन कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, बेसिकली मैंने लॉग लगा दिया कि आ, वो डेटा का पब्लिश करेगा जब उसके वहाँ पहुँच जाएगा, ठीक है, मतलब सॉरी वो डेटा पब्लिश करते करते वहाँ पहुँच गया, राइट, डेटा पब्लिश करते करते डिलीवरी बॉय वहाँ पहुँच गया, उसकी लोकेशन में पहुँच गया। तो यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, सबसे पहले ये कर दिया, लॉग लगा दिया कंज्यूमर के लिए कि उसने आपका ऑर्डर पिक कर लिया है, ठीक है, इतना डिस्टेंस है, ठीक है, और उसका डेटा तुम अब कंज्यूम करो बार बार, ठीक है, उसकी लोकेशन तुम ट्रैक करो, ठीक है। तो बेसिकली हम लोग कुछ नहीं कर रहे हैं कंज्यूम करने के लिए, उसको प्रिंट ही करवा रहे हैं, ठीक है। और जैसे ही वो दोनों कोऑर्डिनेट्स ज़ीरो ज़ीरो दिख जाएंगे, इसका मतलब तुम्हारी लोकेशन पे वो पहुंच चुका है, ठीक है जी। तो ये तो हो गया हमारे डिलीवरी बॉय के लिए, ठीक है। और सेम डेटा डिलीवरी एनालिटिक्स जो डोमिनोज भेजेगा उसमें कुछ नहीं कर रहे, एनालिटिक्स प्रिंट करवा रहे हैं, और ये तीन चार मैसेज मैंने ले दिए, लिख दिए, delivery successful completed, here are some stats from a previous delivery, total distance उसने इतना कवर किया, मतलब कुल मिला के जो डेटा उसने यहाँ से भेजा था उसी में से मैंने डिस्टेंस फेच कर लिया, टाइम फेच कर लिया, और टाइम जो बुलियन हमने भेजा था ना, डिलीवरी ऑन टाइम है कि नहीं है, उसके बेसिस पे हमने लॉग लगा लिया। लाइक अगर वो ऑन टाइम है तो हम लोगों ने बोल दिया कि भैया no delay, your partner have reached within the time limits, ठीक है। अगर वो ऑन टाइम नहीं है तो हम लोगों ने बोला कि ट्रैफिक की सिचुएशन ये थी, ठीक है, इस सिचुएशन की वजह से वो डिले हो गया, ठीक है। तो मतलब काइंड ऑफ आप ऐसा बना सकते हो, ठीक है। तो ये हमारा कंज्यूमर था, ठीक है। अच्छा जी, अब डोमिनोज़ में भी आते हैं। डोमिनोज़ का क्या होगा, एक कंज्यूमर बनेगा, एक प्रोड्यूसर बनेगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं प्रोड्यूसर को, ठीक है। सबसे पहले कंज्यूमर को देखते हैं। तो जो डोमिनोज का कंज्यूमर था वो डिलीवरी पार्टनर का डेटा कंज्यूम करेगा, ठीक है जी। तो मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पर कंज्यूमर बनाया जो कि लिसन कर रहा है, ठीक है, एक लिसनर बनाया जो कि लिसन कर रहा है डोमिनोज वाले को, क्योंकि जो ये था हमारा डिलीवरी पार्टनर था वो डोमिनोज वाले क्यू में, मतलब डोमिनोज वाले टॉपिक में डेटा भेज रहा था, ठीक है। तो मैंने उसको लिसन किया। ग्रुप्स मैंने सब जगह कॉमन रखे हुए हैं अभी फ़िलहाल के लिए, ठीक है, ताकि कन्फ्यूजन ना हो, ठीक है। तो उसने क्या किया, डेटा कंज्यूम किया, ठीक है। कंज्यूम करने के बाद उसने डेटाबेस में स्टोर नहीं किया, उसने डेटा को कलेक्ट किया पहले, ठीक है। अब ये कलेक्ट कैसे करना है ये आपके ऊपर लॉजिक है। मैंने सिंपली क्या करा, एक स्ट्रिंग बना ली, उस स्ट्रिंग में मैंने सारा डेटा भर लिया, ठीक है, बहुत भारी भरकम स्ट्रिंग बन गई है। आप क्या कर सकते हो, एक फ़ाइल बना सकते हो, फाइल में डेटा स्टोर कर रहे हो और उसके बाद उसको डीबी में जाके अपडेट कर रहे हो, ठीक है। तो मैंने वो सब नहीं किया, मैंने सिंपल एक स्ट्रिंग बना ली, ठीक है, और उस स्ट्रिंग में मैं डेटा अपेंड करता रह रहा हूँ, उसके सारे कोऑर्डिनेट्स अपेंड करते रह रहा हूँ, और जैसे ही वो पहुँच गया, लोकेशन पे पहुँच गया, डिलीवरी दे दी, ठीक है। डिलीवरी देने के बाद मुझे ये डेटा को जो मैंने स्ट्रिंग बनाई थी पूरी, इसको मुझे डेटाबेस में स्टोर करना है और फिर एनालिटिक्स परफॉर्म करके कंज्यूमर को भेजना है। तो जैसे ही वो लोकेशन पे पहुंच जाए, ठीक है, जब तक वो नहीं पहुंच रहा तब तक सिर्फ डेटा कंज्यूम कर, ठीक है। जैसे ही वो पहुंच जाए, ठीक है, जो तूने डेटा कलेक्ट किया था, ठीक है, उस डेटा को तूने क्या करना है, डीबी में डालना है, ठीक है। तो बेसिकली हमने एक डोमिनोज टेबल बना रखी है, इधर अगर आप देखोगे तो एक डोमिनोज टेबल है हमारी, ठीक है। इसके अंदर हम ऑर्डर आईडी और जो कलेक्टिव डेटा है उसको स्टोर कर रहे हैं। अब उतनी बड़ी स्ट्रिंग है, ठीक है, तो वेर कैर का साइज़ तो उतना बड़ा होता नहीं है, तो हम लोगों ने एक एनोटेशन यूज़ किया है L O B, which is large object. अगर हमको कोई लार्ज ऑब्जेक्ट स्टोर करना होता है डीबी में, we can use L O B, ठीक है। तो मैंने एल ओ बी यूज़ करके वो लार्ज डेटा स्टोर करा दिया डीबी में, ठीक है। तो अगर आप इधर आओगे, आप देखोगे मैंने उसका ऑब्जेक्ट बनाया, उसमें मैंने ऑर्डर आईडी डाली, उसमें मैंने जो कलेक्टिव डेटा था उसको डाला, ठीक है, और उसको मैंने डीबी में सेव करा दिया, ठीक है जी। और उसके बाद मेरे को जो एनालिटिक्स पहले परफॉर्म करने थे वो मैंने कर लिए, ठीक है, या फिर बाद में परफॉर्म करने वो मैंने करे, ठीक है। फिलहाल मैंने एनालिटिक्स हार्ड कोड कर रखे हैं इधर, ठीक है। और उसके बाद क्या करा मैंने, एनालिटिक्स का ऑब्जेक्ट बनाया, ठीक है, और हार्ड कोड करके मैंने स्टैटिक एनालिटिक्स डाल दिए। आपको मन करे तो आप लॉजिक लिख सकते हो, ठीक है। ये जैसे डिलीवरी ऑन टाइम मैंने ट्रू कर दिया और ट्रैफिक सिचुएशन मैंने लिखा minimal traffic, delivery partner didn't stop for more than two minutes, ताकि वो टाइम पे पहुंच जाए। और उसके बाद मैंने क्या किया, उसको पब्लिश करवा दिया। पब्लिश कराने के लिए मैंने पब्लिशर क्रिएट किया हुआ है, ये रहा वो पब्लिशर, ठीक है। और पब्लिशर क्या कर रहा है, एनालिटिक्स वाले टॉपिक पे डेटा पब्लिश कर रहा है। कौन सा डेटा, डिलीवरी एनालिटिक्स डेटा, ठीक है जी। ये डेटा पब्लिश कर रहा है कैसे, सेंड मेथड कॉल करके। बस कुछ भी नहीं करना था, यही चीज़ थी सारी। तो इसमें आप लोगों ने देखा कैसे इंटीग्रेट हो रहा है, राइट। अब हम इसको रन करके देखते हैं। तो मैंने इसको रन किया था, अच्छा ये डी बी एरर बोल रहा है क्योंकि मेरा डी बी स्टार्टेड नहीं है। तो पोस्टग्रेस मैंने इंस्टॉल नहीं किया है, पोस्टग्रेस भी मैं उसकी इमेज रन करा के करता हूँ यूज़, ठीक है। तो हम लोगों ने डी बी भी अब अप कर लिया अपना, अब हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे ही मैंने रन किया, क्या क्या होगा, जैसे ही मैंने डोमिनोज़ को रन किया, टॉपिक्स हमारा डोमिनोज़ बना रहा है, सारे टॉपिक्स बन जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद इसका पब्लिशर और सब्सक्राइबर रेडी रहेगा कंज्यूम और पब्लिश करने के लिए, इतना काम हो जाएगा, ठीक है। लॉग्स देखोगे तो इतना काम हो गया, ठीक है। उसने ज्वाइन भी कर लिया, उसने ये भी कर लिया, ये भी कर लिया, ठीक है, सब काम हो गया, ठीक है जी। हमारा डोमिनोज रेडी है। अब हम क्या करेंगे, डिलीवरी पार्टनर को अप करेंगे। उससे पहले मैं क्या करता हूँ, कंज्यूमर को अप करता हूँ, क्योंकि डिलीवरी पार्टनर में मैंने लूप लगा रखा है, राइट। तो जैसे ही वो क्या करेगा, अप होगा तो डेटा पब्लिश करना शुरू करेगा, तो हम लोग रियल टाइम पे देख सके, इसलिए मैं कंज्यूमर को भी अप कर देता हूँ पहले, ठीक है। तो मैंने कंज्यूमर भी अप कर लिया, ठीक है, कंज्यूमर भी अप हो गया है जी, ठीक है। दो टॉपिक्स थे तो दोनों टॉपिक्स यहाँ पे दिख रहे हैं, ठीक है, जिसको कंज्यूम कर रहा है। अब बारी आ जाएगी हमारी डिलीवरी पार्टनर की। तो जैसे ही मैं डिलीवरी पार्टनर को अप करूँगा, ठीक है, यहाँ देखना सारा खेल जो हमने बात करी थी मैं आपको वो दिखाऊंगा, ठीक है। जैसे ही डिलीवरी पार्टनर अप हुआ तो देखो कोऑर्डिनेट्स भेजना शुरू कर दिया उसने, देखो कोऑर्डिनेट्स भेज रहा है। और अगर कंज्यूमर को देखोगे, कंज्यूमर वो कोऑर्डिनेट्स रिसीव कर रहा है, देखो ये देखो वो कोऑर्डिनेट्स कंज्यूमर के पास आ रहे हैं, साथ के साथ सेम कोऑर्डिनेट्स डोमिनोज के पास भी जा रहे हैं, देखो सेम कोऑर्डिनेट्स डोमिनोज के पास भी जा रहे हैं। ये तब तक आते रहेंगे जब तक ये ज़ीरो ज़ीरो ना हो जाए। देखो वाई कोऑर्डिनेट ज़ीरो हो गया तो एक्स कोऑर्डिनेट पहुंच रहा है अभी वो, ठीक है। दोनों कोऑर्डिनेट जब ज़ीरो हो जाएंगे इसका मतलब वो रीच हो गया है, ठीक है, ठीक है। तो जैसे ही वो पहुंच जाएगा आपको यहाँ पे देखो मैसेज लिखा हुआ आएगा, अभी डिलीवरी पार्टनर पहुंच गए तो बस यहाँ पर लिखा हुआ आ गया कि भैया मैसेज पब्लिश टू कस्टमर, ठीक है, और message publish to Domino's DB, ठीक है, डीबी में भी उसने पब्लिश कर दिया और वो भी कर दिया, ठीक है। अब आ जाते हैं हम इधर कस्टमर के पास कि कस्टमर के पास जैसे ही वो पहुंचा, जैसे ही उसके कोऑर्डिनेट्स ज़ीरो ज़ीरो हुए, उसने क्या मैसेज प्रिंट किया, delivery partner has reached at your location, ठीक है जी। जैसे ही उसने रीच किया लोकेशन, उसके बाद डोमिनोज में आ जाते हैं। डोमिनोज क्या करेगा, डोमिनोज के लॉग्स देखते हैं पहले, ठीक है। डोमिनोज ने क्या किया, हम्म, डोमिनोज ने क्या किया, पब्लिश किया, सॉरी डोमिनोज ने क्या किया, उसका डेटा कलेक्ट करके स्टोर किया डीबी में, एंड देन वो कहाँ पब्लिश करवा दिया उसने, Analytics publish to customer phone, ठीक है, और उसका एनालिटिक्स डेटा प्रिंट करा दिया। तो जो आप इसके बाद देख रहे हो ना, तो ये वही है, उसने कंज्यूम किया एनालिटिक्स डेटा। डिलीवरी पार्टनर पहुँच गया था, पहुँचने के बाद क्या होता है, कंपनी हमको एनालिटिक्स दिखाती है, राइट। तो ये वही डेटा है, ठीक है। तो उसने क्या किया, एनालिटिक्स रिसीव किया, ठीक है, कि भैया देखो डिलीवरी ऑन टाइम हुई है, ट्रैफिक एकदम मिनिमल था, ठीक है, और फिर यहाँ पर हम लोगों ने उसको अच्छे से प्रिंट करा लिया, delivery successfully completed, here are the stats of your previous delivery, this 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 this, ठीक है। तो जो डिस्कस किया था वो चीज़ हमने इम्प्लीमेंट कर दी है, करेक्ट हो गया, ठीक है। इतना आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा, करेक्ट। नहीं आया तो आप लोग फिर से रिवाइंड करके देख सकते हो, स्टार्ट कर सकते हो सिंपल मैसेज से समझने का, जो हम लोगों ने स्ट्रिंग पब्लिश करी थी, स्ट्रिंग रिसीव करी थी, उससे समझ सकते हो। और ये भी बहुत ईजी है, इसमें मैंने कुछ बहुत हार्ड चीज़ नहीं करी है, डेटा इधर से उधर ही कर रखा है। हार्ड चीज़ अब आप लोगों को करनी है, क्या करनी है अब होमवर्क ये है कि आपको इसको रियल टाइम बनाना है। रियल टाइम एज इन, अभी तो देखो हमने टॉपिक खुद बना के स्टैटिक रख दिया, ठीक है। अब कोई नया कंज्यूमर आएगा, वो इसी टॉपिक पे थोड़ा ना, मतलब कोई नया डिलीवरी पार्टनर आएगा या फिर कोई नया ऑर्डर प्लेस करेगा तो सेम टॉपिक थोड़ा ना यूज़ कर सकता है। ऐसे में तो क्या होगा, सारे कंज्यूमर के सब डेटा गचड़ पचड़ हो जाएगा, किसका क्या डेटा है हमको कैसे पता है ना। तो आपका क्या काम है, आपका ये काम है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का कि मान लो रियल टाइम पे तो क्या होगा, नए नए ऑर्डर आते रहेंगे, नए नए कस्टमर आते रहेंगे, और डिलीवरी पार्टनर कौन से टॉपिक पे पब्लिश करेगा, सोचा आप लोगों ने? ये तो स्टैटिक बनाया था हम लोगों ने, है ना। तो अब थोड़ा दिमाग लगाओ, अब हमको क्या करना पड़ेगा, जैसे ही नए नए ऑर्डर प्लेस होते रहेंगे हमको उस ऑर्डर आईडी के बेसिस पे टॉपिक्स क्रिएट करने पड़ेंगे डायनेमिकली। जैसे ही ऑर्डर प्लेस होगा एक नया टॉपिक क्रिएट हो जाएगा, ठीक है, और उसके लिए सब्सक्राइबर ऑटोमेटिकली हमारा कंज्यूमर सब्सक्राइबर हो जाएगा, ठीक है, और जो डोमिनोज सब्सक्राइबर हो जाएगा वो ऑटोमेटिकली हो जाएगा डायनेमिकली, ठीक है। और फिर जो डिलीवरी पार्टनर है वो उस पर्टिकुलर ऑर्डर आईडी पे अपना डेटा पब्लिश करता रहेगा। समझ गए? इतना दिमाग लगाना है, ठीक है। अब डायनेमिकली टॉपिक्स कैसे क्रिएट होंगे भाई, ये आपको करना है, बट मैं आपको बताऊंगा कि कैसे क्रिएट होंगे, कोडिंग आपको करनी है, वो आपका होमवर्क है, ठीक है जी। अगर आपको प्रॉपर Kafka समझना है करके ही देखना पड़ेगा, तो वो चीज़ आप इम्प्लीमेंट करना, मैं आपको बस रास्ता दिखाऊंगा कैसे करना है। तो ऐसी सिचुएशंस में हम लोग क्या यूज़ करते हैं, कॉन्फ़िग फाइल्स यूज़ करते हैं। जैसे हम लोगों ने अभी फ़िलहाल कॉन्फ़िग फाइल कौन सी बनाई थी, हम लोगों ने एक कॉन्फ़िग फाइल बनाई थी टॉपिक्स क्रिएट करने के लिए, राइट। ये अब डायनेमिक टॉपिक्स कैसे क्रिएट होंगे, और वही ठीक है डायनेमिक टॉपिक क्रिएट हो गए, बट उनका डिलीवरी होने के बाद उन टॉपिक्स को फिर हमको डिलीट भी करना है, हाँ, तो वो चीज़ भी ध्यान रखना, वरना तो ऐसे कितने सारे पाइल अप होते रहेंगे टॉपिक्स ना। तो ये जो डायनेमिकली क्रिएशन और डिलीशन वाला काम है ये कौन कर सकता है, ये Kafka एडमिन कर सकता है, ठीक है। तो हमारे पास Kafka एडमिन करके एक क्लास होती है, ठीक है, उसके थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, डायनेमिकली टॉपिक्स वगैरह क्रिएट कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं और फर्दर कॉन्फ़िगरेशंस भी कर सकते हैं। Kafka एडमिन यूज़ करने से हमारे पास बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं, ठीक है। हम देखते हैं Kafka एडमिन कैसे यूज़ करते हैं। तो इतना समझ में आ गया, नई प्रॉब्लम स्टेटमेंट समझ में आ गई, उसका सॉल्यूशन आपको बनाना है, ठीक है। आओ अब हम देखते हैं कि हम लोग कैसे डायनेमिकली डिलीट और वो कर सकते हैं, ठीक है। उसके लिए मैंने यहाँ पे ऑलरेडी चीज़ें लगा, लगा रखी हैं। अच्छा, उससे पहले मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ। उससे पहले जो डेटा पब्लिश हुआ, राइट, अब आपको डीबी में भी देखना है वो डेटा, राइट। तो डीबी में भी आपको दिखा देता हूँ एक बार वो डेटा, वरना आप बोलोगे भाई इसने तो कुछ भी कर लिया खुद से ही, ठीक है, क्या पता डीबी में पब्लिश ना हो रहा हो। <laughs> तो आपको डीबी में भी वो डेटा दिखा देते हैं। तो ये देखो मेरे पास टेबल है, डोमिनोज टेबल बनी, ठीक है। डोमिनोज के अंदर हमारे पास क्या है, ऑर्डर आईडी था और जो डेटा था। अरे बट आप तो बोलोगे यहाँ तो डेटा नहीं दिख रहा है, यहाँ तो कोई नंबर दिख रहा है। ओ माय गॉड, ये क्या हो गया? ये कुछ नहीं हुआ गाइस, ये बेसिकली क्या है, एक आईडी कह सकते हो। इस आईडी पे हमारा डेटा मैप है। अब वो कैसे देखते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। उसके लिए क्वेरी चलानी पड़ती है। अभी मेरे को क्वेरी देख के ही ध्यान में आया, वो क्वेरी होती है ऐसी, ठीक है। हमको एक क्वेरी रन करनी पड़ेगी, ठीक है। मैं रन करता हूँ फटाफट से ताकि आपको दिख जाए, ठीक है। यहाँ पर मैं क्वेरी रन करता हूँ, ठीक है। और ये आईडी हमको यहाँ पेस्ट करनी पड़ेगी, ठीक है। लार्ज ऑब्जेक्ट्स को देखने का यही तरीका है, ठीक है। ये मैंने किया और इस क्वेरी को हम लोग रन कर देते हैं। अब इसको फ़िलहाल हटा देते हैं, इसको रन करते हैं, रन हो जा, ठीक है। तो जैसे मैंने रन किया, यू कैन सी हमारे इतने सारे पेजेस बन गए थे। देखा कितना सारा डेटा था, चार पेजेस बने और उन चारों पेजेस में ये रहा डेटा। 2048 बाइट्स का डेटा यहाँ पे है, 2048 बाइट्स का यहाँ पे है, ऐसे करके डेटा स्टोर हुआ हुआ है, ठीक है। तो आप इसको एक्सट्रैक्ट करके डेटा यहाँ से फेच कर सकते हो जब आपको मन करे, ठीक है। तो डीबी में भी डेटा स्टोर हुआ। तो जो भाई ने पूछा था डीबी में कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं Kafka के थ्रू, तो आप डीबी वगैरह ऐसे इंप्लीमेंट कर सकते हो, ठीक है जी, ठीक है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग वही बैक कि डायनेमिक हम लोग टॉपिक्स वगैरह कैसे क्रिएट करते हैं, राइट। तो उसके लिए अगर मैं आपको दिखाऊं, उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, Kafka एडमिन बना सकते हैं, ठीक है। लाइक ये एक छोटा सा एग्जांपल है, ठीक है। देखो यहाँ पे हम लोगों ने क्या कर रखा है, कंज्यूमर बना रखा है, सर्विस बना, प्रोड्यूसर बना रखा है, ठीक है, और साथ में Kafka एडमिन भी बना रखा है, ठीक है। और ये Kafka एडमिन क्या कर रहा है, ये बेसिकली जो टास्क सर्विस क्लास है, ये क्या करेगा, Kafka एडमिन का यूज़ करके डायनेमिकली जब ये मेथड कॉल होगा क्रिएट न्यू टॉपिक और इसमें ऑर्डर आईडी जाएगी, तब ये क्या करेगा, डायनेमिकली वो टॉपिक को क्रिएट करेगा। कैसे, हम लोगों ने क्या किया, टॉपिक कॉन्फिग डॉट पुट करके यहाँ पे हम लोगों ने पहले उसको, उसका टॉपिक का हम लोगों ने टाइम ड्यूरेशन बताया कि भैया ये टॉपिक कब तक का हमारा अप होना चाहिए, रिटे-, रिटेन होना चाहिए, इतने टाइम तक के लिए रिटेन होना चाहिए, ट्वेंटी फोर आवर्स तक के लिए, ठीक है। तो हम लोग ये चीज़ भी सेट कर सकते हैं एडमिन्स के थ्रू, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने टॉपिक, नया टॉपिक बनाया, टॉपिक का नाम दिया, टॉपिक का नाम है टॉपिक नेम, ठीक है। और आई थिंक ये पार्टीशन वगैरह होता है, ठीक है, कौन से पार्टीशन में जाना है, ठीक है। और उसके बाद हम लोगों ने क्या किया, एडमिन क्लाइंट से, जो हमारा एडमिन क्लाइंट था Kafka एडमिन का, ठीक है, एडमिन क्लाइंट से प्रॉपर्टीज़ फेच करके एडमिन क्लाइंट से मैंने क्या किया, क्रिएट टॉपिक करी, ठीक है। क्रिएट टॉपिक करके मैंने न्यू टॉपिक पास करवा दिया, ठीक है। और यहाँ से मैंने क्या करा, कंज्यूमर को बोला भाई तू इस टॉपिक को सब्सक्राइब कर ले ऑन द स्पॉट, ठीक है। तो बेसिकली हमारी सिचुएशन में क्या है, हमारी सिचुएशन में हम क्या करेंगे, न्यू टॉपिक क्रिएट करेंगे यूजिंग ऑर्डर आईडी, ठीक है। हम लोगों ने ऑर्डर आईडी से न्यू टॉपिक क्रिएट कर लिया और कंज्यूमर को बोलेंगे, कौन से कंज्यूमर को, कस्टमर को बोलेंगे भाई तू सब्सक्राइब कर ले, और जो दूसरा कंज्यूमर कौन है, डोमिनोज कंज्यूमर, वहाँ लिखेंगे डोमिनोज कंज्यूमर डॉट सब्सक्राइब इस टॉपिक को, ठीक है। ये चीज़ कर सकते हैं हम लोग। तो ऐसे हमारा क्या होगा, डायनेमिकली टॉपिक क्रिएट हो जाएगा। अब डायनेमिकली डिलीट करना है तो we have one method for delete as well. I think कहाँ होगा वो डिलीट, हाँ दिखाता हूँ मैं आपको। हाँ देखो, डिलीट करने के लिए हम लोग क्या यूज़ कर सकते हैं, पोस्ट कंस्ट्रक्ट यूज़ कर सकते हैं, या फिर वैसे तो हम लोगों ने रिटेंशन पॉलिसी वहाँ सेट कर दी थी कि चौबीस घंटे के लिए वो रहना चाहिए, ठीक है। एक तरीका वो है। एक तरीका ये है कि अगर हम लोगों ने मैनुअली बना रखे हैं topics, then we can call Kafka admin dot delete topic और हम लोग यहाँ पे टॉपिक का नाम दे सकते हैं, तो वो टॉपिक डिलीट हो जाएगा, ठीक है जी। और जैसे मैं आपको बता रहा था कि Kafka एडमिन का यूज़ करके हम लोग, जैसे अभी हम लोग प्रॉपर्टीज़ फाइल में सारी कॉन्फ़िगरेशन दे रहे थे ना, Kafka एडमिन यूज़ करके हम लोग सारी प्रॉपर्टीज़ कहाँ दे सकते हैं, ये देखो कॉन्फ़िग यहाँ पे दे सकते हैं। जैसे देखो इसने बूटस्ट्रैप सर्वर कॉन्फ़िग लगाया और बताया कि Kafka कौन से पोर्ट पे रन कर रहा है। ऐसे ही हम लोग क्या कर सकते हैं, बाकी कॉन्फिग्स भी सेट कर सकते हैं, सीरियलाइजर सेट कर सकते हैं, ठीक है। अभी अगर बहुत बड़ा प्रोजेक्ट बनता है, हम लोग क्या करते हैं, कस्टम पेलोड्स यूज़ करते हैं, तो हम उसमें ऑब्जेक्ट मैपर भी यूज़ कर सकते हैं। तो जेसन डेटा के साथ खेलने के लिए हम लोग ऑब्जेक्ट मैपर भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें हम लोग बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, ठीक है। ठीक हो गया जी। लाइक ये देखो, ये एक example है जहाँ पे हम लोग सारी कॉन्फ़िगरेशन सेट कर रहे हैं। देखा, यहाँ पे हम लोगों ने कॉन्फ़िगरेशन मतलब Kafka कौन से सर्वर पे रन कर रहा है वो ट्रस्टेड पैकेज, देखा, ग्रुप आईडी भी सेट कर सकते हैं, सीरियलाइज़र, डीसीरियलाइज़र, ऑफसेट रेंज, ठीक है। अच्छा, ऑफसेट से मेरे को याद आया, अर्लीस्ट मैंने आपको बताया था ऑफसेट क्या करता है, अगर हम अर्लीस्ट ऑफसेट सेट करते हैं तो कंज्यूमर क्या करेगा, जैसे ही कंज्यूमर स्टार्ट होगा वो पुराने डेटा को भी कंज्यूम करना स्टार्ट कर देगा। बट अब आप लोगों के मन में आ रहा होगा यार कि मैंने अभी ज्वाइन किया तो मैं पुराने डेटा को क्यों कंज्यूम करूँ, मेरे को तो नया डेटा चाहिए बस। तो नए डेटा के लिए हमारे पास डिफरेंट टाइप के ऑफसेट होते हैं। एक तो हो गया अर्लीस्ट, एक ऑफसेट हमारे पास क्या होता है, एक होता है लेटेस्ट, जो कि ऑटोमेटिकली लेटेस्ट डेटा को कंज्यूम करने लग जाता है। तो बेसिकली ऑफसेट कुछ नहीं होता है, एक इंडेक्स होता है, ठीक है। अगर मैं अर्लीस्ट सेट करूँगा तो मेरा इंडेक्स ज़ीरो में सेट होगा। तो देखो क्या होता है ना, जब मैं टॉपिक्स में डेटा पब्लिश करता हूँ ना, टॉपिक में मैंने डेटा पब्लिश किया तो वो क्या कर रहा है, बेसिकली क्यू में डेटा स्टोर कर रहा है। टॉपिक्स के अंदर क्या होते हैं, टॉपिक्स किस पे, कौन से डेटा स्ट्रक्चर पे बेस है, क्यू पे बेस है। जो टॉपिक पे पहले चीज़ जाएगी वही पहले पब्लिश होगी, वही पहले कंज्यूम की जाएगी, ठीक है। जो बाद में आएगी वो लास्ट में कंज्यूम की जाएगी, ठीक है। तो अर्लीस्ट क्या है मेरा, जीरोथ इंडेक्स है। तो जो भी मेरा जीरोथ इंडेक्स पे पहले आया वही कंज्यूम होगा, ऐसे करते करते आगे बढ़ेगा। लेटेस्ट क्या है, जो पीछे वाला कंज्यूम मतलब इंडेक्स है, ठीक है। नन करेंगे तो कुछ भी कंज्यूम नहीं करेगा, मतलब throw the exception to the customer if no previous offset found, ठीक है। अगर कोई प्रीवियस ऑफसेट फाउंड नहीं होगा तो एक्सेप्शन थ्रो करेगा। एनीथिंग एल्स मतलब एक्सेप्शन थ्रो करेगा। मतलब ये दोनों चीज़ें मेनली यूज़ होती हैं, ठीक है। ये दोनों ऑफसेट्स यूज़ होते हैं, ठीक है। तो तुम समझ गए Kafka किस पे काम करता है। Kafka तुम्हारा दो मॉडल यूज़ करता है, राइट। एक तो क्यू मॉडल यूज़ करता है, क्यों कैसे करता है, टॉपिक्स बेसिकली क्या यूज़ कर रहे हैं, क्यू यूज़ कर रहे हैं, राइट। जो डेटा पहले जाएगा वही पहले कंज्यूम भी होगा। और दूसरा पब सब मॉडल यूज़ करता है आपका, publisher can have multiple consumers, ठीक है। और एक टॉपिक पे मल्टीपल प्रोड्यूसर भी हो सकते हैं, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। अलग अलग प्रोड्यूसर एक टॉपिक पे प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है जी। तो इतनी चीज़ें समझ में आ गई, ये सारा काम था। अब आपको जो मैंने बताया उससे आपको डायनेमिक वाला काम करना है अचीव, ठीक है गाइस। तो आई थिंक आप लोगों को पूरा Kafka, Apache Kafka समझ में आ गया होगा, ठीक है। अभी इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, मतलब मैंने आपको बस बेसिक बताया, अभी कंज्यूमर फैक्ट्रीज़ वगैरह होती हैं, प्रोड्यूसर फैक्ट्रीज़ वगैरह होती हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो देन मैं उस पर भी वीडियोस बनाऊंगा। अगर आपको ये समझ में आ रहा है, ठीक है, आप कमेंट में बताना कि आपको उस पर भी वीडियोस चाहिए तो मैं उस पर भी बनाऊँगा। अगर नहीं चाहिए तो इतना मेरी तरफ से इनफ है, इतना ही चीज़ मेजरली यूज़ होता है, ठीक है। कंज्यूमर फैक्ट्री और प्रोड्यूसर फैक्ट्री ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं होती हैं, ठीक है। और तो बाकी बस इतना ही है, कुछ डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में पूछना। And thank you for thank you so much for watching and keep supporting, keep loving, and thank you, bye bye.